नमस्कार, न्यूस क्लिक में आपका स्वागत है मौनसून 2023 में ऐसी क्या वज़े है कि हर शहर लगता है एक एक करके पानी के नीचे डूब जाएगा कहीं पे नदी तो कहीं पे जादा बारिश की वज़े से फ्लडिंग की खबरे हर तरफ से आ रही है हिमाचल से लेकि महाराश तक खास तोर से आज हम इसके बारे में चर्चा करने वाले हैं तिकेंदर सिंग पमार से जो सिमला के पूर्व उपमेयर हैं आए देखते हैं वो क्या कहते हैं तिकेंदर जी हम ऐसा जुड़ने के लिए बहुत शुक्रिया सबसे पहले यह बताईए कि इतने सारे शहर क्या सारे शहर एक एक करके डूबने वाले हैं इसकी वज़ा क्या है सारे शहर डूबने वाले हैं ऐसा तो मैं मतलब कहना अच्छा नहीं होगा लेकिन बहुत से शहर डूबने वाले हैं और अगर आप वजा उचेंगे तो मैं समझता हूँ एक वजा नहीं है कई वजा है लेकिन हमें एक रिपोर्ट है जिस रिपोर्ट पर थोड़ा ध्यान देना चाहिए और वो रिपोर्ट है जो जिसको मैं IPCC कहते हैं इंटर गवर्मेंटल पैनल क्लाइमिट चेंज यह दुनि हैं लेकिन हिंदुस्तान के आ अपने देश के यह साप से दो बाते हुए अहम कहरे है एक बात ही कहरे है बॉंबेऊ जाएगा इसलिए आप जोग से वोए Ek उचान मेंं वेक आदेव तो वह एक अलग चालेंज है और दूसरा है जो हमाले पर है तो सबसे अधा विलनरबिल्टी वैसे पूरे देश में हमारी विलनरबिल्टी जादा है वो मैं सेकंड फेस पर आना चाहूंना है लेकिन हमाले पर और कोस्तल सिटीज में जो भी अबनाज़ेशन है उस पे जादा खत्रा है वो विग्यानिक बोल रहे है और जिस तरह से हमाले में जो हमने पिछले एपिसोड में डिसकस किया था ये जो आँखें उपे पट्टी बांद कर जो डिवलोप्मेंट का रास्ता अक्तियार करना है खासकर पिछले तीन दश्कों में जो शुरू हुआ है जिसमें हाइड्रो पावर जेनरेशन को मतलब हर कहीं आप प्रोजेक्ट लगा रहे हो ये भी देखे हुए कि वहां लगना चाहिए कि नहीं लगना चाहिए लोगों की मर्जी को दर किनार करते हैं और हमारे सामने वो नज़र आ ही रहा है आप तस्वीरें देख सकते हैं कितनी बिह ये रोड चलेंगे ही नहीं बिल्कुल तबाह हो जाएंगे क्योंकि ये रोड की मतलब जो बेसिक बुनियाद है पहाड पे काम करने की वही गलत है जिसमें हम बार बार कह रहे हैं कि पहाड में जब कटिंग की जाती है रोड बनते हैं पुरानी हमारी कर्वेंशनल विज़ में पहाड को काटा गया है जो कि टेरेस में कटना चाहिए और आप देख सकते हैं दो मुखे हाइवे हमारे बिल्कुल बंद ही है एक तरह से चाहिए वो चंडिगर मनाली वाला हो या चंडिगर शिमला वाला हो मतलब अभी सेव की बहुत बड़ी तो अगर मैंसे यह कहें शेहर डूबने वाले हैं लेकिन एमदाबाद तो कोस्टल सिटी नहीं है वो भी डूब रहा है एरपोर्ट आपने देखा अभी जो एरपोर्ट हम हमारे प्राइम निस्टर ने बहुत शानों शौकत के साथ दिखाए थे तो इसमें मैं समझता हूं कि एक अलग कनेक्शन है और वो कनेक्शन ये है खासकर वो हलागे वो भी पुराने ही है हम यह कह सकते हैं दो दशक पुराना तो ही है खासकर जब से हमारा वो फर्स्ट अबन कमिशन आया था वो तो 1985 में बना था 1986 में 85-86 में उसकी बहुत अच्छी रिकमेंडेशन से लेकिन एक चीज जिसने एक न शेहरों को देखने का नजरिया वहां से एक नया आता है और वो हमारे जो भी करन्ट गर्मट है उसने एंजन सब ग्रोथ निए उसने तो मतलब उस पटड़ी को यह उखाड़ दिया उसने बला हम तो मतलब पटड़ी से ऊपर ट्रेंड चलाएंगे उस रफतार से हम बनाइ कहाँ आपका इंफरस्क्टर होगा कहां पर आपका स्कूल बनेंगे काँ आपके educated institutions हेल्थ इंस्तूशन बनेंगे social infrastructure कैसा होगा ये सब बंद करके निया तमाशा शुरू हो गए, जिसको हम project-oriented काम बोलते हैं, कि शेहर को बोला सिर्फ project पकड़ी है, project के साथ से काम कीज़े, JNN URM हुआ, और JNN URM मैं अभी एक किताब निकाल रहा हूं, जिसमें जो हमारे minister थे, Ajay Makhan जी, मतलब लोगों को सुनना चाहि है, जिसको हम शायद इस साल एंट तक उस किताब को निकालेंगे, और उनने बतलब अपने आपने ये बताया है कि कितना बिकार रहा है, कितना failure रहा है, JNN URM, it is further accentuating the problems, you know, so the project-oriented approach है, कि big consultants will come to your cities, वो आपको plan बनाएंगे और वो पूरे शहर का नहीं, वो पुछ प्रोजेक्ट बनाएंगे, कुछ mobility बनाएंगे, तो ये जो shift हुआ है, एक पूरे शहर से निकल कर प्रोजेक्ट के बाहर पर काम करना, दूसरा जो आपका समावेशी भी कास होना, इसको बहते है कि इतना exclusionary है, इतना exclusive है, कि उसमें ये कहा गया है, जैसे mobility कापनी है, तो mobility पे कहा गया कि आप जादा capital intensive technological solutions, अगर आप में जैसे बाशा में पूछना चाहें, तो जादा बड़ा पूंजी लगाओ, तो जैसे आपका mobility पर आपको pedestrianization करने की सूर्थ नहीं है, आपको public transport strengthen करने सुर्थ नहीं है, क्या है metro लगाओ, क्या है आप अपना flyover बनाओ, उसको चौड़े करो, और इसलिए इन उन शहरों में मैं पता सकता हूँ, पतना का जैसे जो उनका disaster mitigation एक document है, उसमें मेरी contribution है लिखने में, मैं आपको बता सकता हूँ, कि जो शहर कभी नहीं डूबे historically, वो शहर भी डूब रहे हैं, thanks to our smart city vision, क्यों smart city ने क्या कहा है, कि एकदम से कुछ area पकड़ो, और उस पे आप अपने flower बनाना शुरू कर दो, तो जो मैं कह रहा हूँ, जो conventional drainage system है, वो drainage system सारा खतम करती है, गुडगाओं उसकी एक ताजी मिसाल है, मतलब गुडगाओं तो बहु इस दिखते हैं, और एमदाबाद कब ऐसे कम मतांग किये, अभी हमने कुछ दिन पहले U20 वहाँ पर किया है, urban 20 करके आए हम लोग, मतलब एमदाबाद में, पूरे देश के अंदर हम अपना ढोल पीट कर आए हैं, कि देखिए, ऐसे 75 साल हमारे जबजादी के हुए है, और यह जो हमारा G20 हो रहा है, इस G20 में, urban 20 हमारा एमदाबाद में, एमदाबाद का पूरा, आप देख सकते हैं, लाखों रुपए, मतलब करोडों रुपए खर्च किये गए हैं उसके अड़ुटिसमेंट में, और उसके कुछ हफते बाद हम क्या देखते हैं, आच, और उसक कुछ प्रुजेक्स पे नज़र रखी हैं, और वो प्रुजेक्स ने जो आपका कन्वेंशनल ड्रेनेज सिस्टम का, उस ड्रेनेज सिस्टम को पूरा खतम कर दिया है, अभी शेहर में यही पता नहीं लगता है, एरपोर्ट होगा, एरपोर्ट अथरिटी के पास, और अब प्रुज़ को पूरा हैं, और गिजिए को भूला कर आपनेज सिस्टम कर आपका करके अपका कर दोड़ आपके नहीं लगता हैं, लेकिन एक विचित अच्छी दहर नहीं हैं, और दुज़क्षिट नहीं लगता कर दोड़ेसीड़गां कि लोगों ने कोशिश करी हैं, जो प्रोजेक्ट जो है उसमें क्या खामिया होंगी उसे क्या अधिकते आएंगी वो सरकार के सामने रखे लेकिन सरकार सुनती भी नहीं है वो प्रोजेक्ट चलता रहता है दिली में भी स्मार्ट सिटी सी प्रोजेक्ट है हर जगे अपहले में और वहां भी इसी तरह की पानी की दिक्ते हैं कहीं जादा कहीं कम इस तरह की प्राब्लम से हैं लेकिन सरकार एक ऐसा रवया असा रखती है जो वो सुनती नहीं है तो इसमें अब स्लूशन्स क्या है एक तो प्रग्यम थोड़ा आपको करेक्ट करना चाहूंगा सरकार ने स्ट्रक्चुरली ऐसा धांचा बना दिये के सुनने की जो जो स्ट्रक्चर है ना वही कम कर दिया मैं आपको एक चोटा एक्जाम्पल देता हूं क्यूंकि मैंने अपने न्यूस क्लिक पे ही शो किया था डेली मास्टर प्लैन 2041 तो हम लोगों ने 1951 से ट्रेस की हिस्ट्री तो जो लोग देखना चाहें आप अ दिखा सकते हैं उनको तो उसमें हमने 1951 से शुरू किया मतलब तरफ यह समझने के लिए कि कितना डिफरेंस हो गया और एक लिए जो बड़े कंसल्टेट हो चाहते नहीं है कि लोग आएं और सुनाएं मैं उस पर भी आँगा क्यों वो सब ऐसा करते हैं तो 1951 में जब दिली हर प्रिंस्पल कॉर्पिशन होते थे शिम्ला में जहां पर में डिया पुटी मेर रहा है वहां भी डोली था एक और बाद में वो कहार हो हमारे कॉर्परेटर भी बना तो वो डोली जाता था और वो हर जगा मुनादी करेगा और फिर बताएगा देखो भई यह अलग-लग तो दिल्ली में मुझे अगर सही में बता रहा हूं आपको तो 1951 में हिंदी में, इंग्लिश में, पंजाबी में और उर्दू में ताकि लोग समझ सके और जो अनपड़ है नहीं समझ सके उनके लिए वहां वाकायदा मुनादी की जाएगी कि देखो भई ऐसा-इसा मास्ट प्लान आएगा, आपको अगर कोई अपत्ती है तो आप आईए, वह बहुत इंक्लूसिव प्लान था, मैं ऐसा नहीं कहता लेकिन फिर भी थोड़ा एलिमेंट था, कि आप लोगों के बीश में गए और आपने उस हिसाब से उस स्योजना को बनाया, अभी आप 2041 का प्लान आप तो सबसे, मतला मैं कहूंगा, अलीट नहीं लेकिन प्रभुद दिल्ली के वासी है, आप से पूछा गया कि मास्टर प्लान कैसे होना चाहिए, तो structurally different है, और अभी तो यह पूरा क्योंकि यह बहुत जादा capital intensive technocentric जो महौल है, उसमें मुझ आते ही नहीं कि लोग आए इसलिए वो सारा technological solutions कह रहे हैं कि हाँ, हम यह technology से, हम अब flood के लिए क्या लगाएंगे, हम सिर्फ sensor लगा देंगे, उससे flood में, अर अब flood sensor से नहीं ना पर जाएगा, flood सिर्फ ना पर जाएगा, drain सो साफ करो या, time पर साफ करो, और साथ में आप यह जो basic है, और अब यह भी आ इस आ रहा है, तो अभी अगर आप 2041 का जो master plan है, उसमें वो structure ही नहीं है, एक तो बात है, दूसरी जहां पर लोगों ने प्रियास भी किया, जैसे 2041 के plan में, कुछ लोगों ने प्रियास किया, जिसे मुझे याद है, मैं भी दिल्ली campaign करके, मैं भी उसमें भागीदार था, तो उन्होंने किया, लेकिन एक भी बात वोस मतलब सुना नहीं गया है, और इसलिए वो जो लोगों के पास ताकत है, वीटो की, के हमारा शहर है, वो मुझे लगता है कि new governance structures को, उसको structure को build करना ज़रूरी है, अगर हमने सिर्फ disaster mitigation से नहीं, अगर हमने overall देखना है, you know, resilient governance के के साथ से, या secure governance के साथ से, अगर हमने secure future के साथ से, तो मुझे लगता है कि there have to be new nuances of urban governance, which have to be extremely democratic, and democratic doesn't mean कि आप वापस जारो सुनने के लिए, it means people have to be empowered, if they say no, that must be no, and if they say yes, that must be yes. Unfortunately, those structures, हलाएं कि there's a model urban, एक draft है उसका, and I've been working on that draft quite recently, and interestingly, a draft मुणने वाला और कोई National Institute of Urban Affairs ही है, I would say, अगर वो द्राफ को भी implement, मतला उसको शेप दे दे हैं, तो it's a very positive document, which should be coming into, you know, into light, or in the focus of people, yeah. चीज और है, जो अपने हिमाचल के कॉंटेक्स में कहा कि एक कमिटी ऑफ एक्सपर्ट्स होनी चाहिए, ये किसले आप ते सजजेस्ट किया, ये क्या करेगी कमिटी? हिमाचल दरसल बड़ा इंट्रस्टिंग मॉडल है, डिवल्पमेंट था, हम बहुत ही पिछरे वे थे, जब हम लोग स्टेट बने, आप ये विश्वास करें कि सबसे पिछरे वे ना रोड के नेक्शन था, मतलब पहाडी राजे, हमारी डेंसिटी बहुत लोग, एकनॉमि किया गया लोगों को, उपर से सब कुछ स्टेट इंड्यूस किया गया, कि स्टेट में मैसिव सोशल इंट्रस्ट्रक्श्य खड़ा किया, अब आप लगाओ, 1970 में हमें मतलब स्टेट हूड मिला, और 1980 में 10 साल में हमने हर घर में बिजली पहुंचा दी, जिस्ट इमाजिन क और liberalization के model में जिसमें कहा गया, कि market ते करेंगी, वो आज मैं कहता हूँ, dead end पर आ गया, और जिसने ये कहा कि आपको अपने resources अब generate करने हैं, इसलिए हम लोगों ने कहा, ठीक है, resources जेनरेट करने हैं, तुरिजम बढ़ाना पड़ेगा, तो इसे शिमला की population 2 लाग है, तो हम करीब 50 लाग tourist आता है, कैसे हम उसको रखेंगे, क्या करेंगे, resources, waste generation, तो आप कैसे करोगे, road widen करोगे, road widen करोगे, तो आपके सामने नतीजा है, hydropower generate करोगे, resources generate करोगे, ये दूसरा model है, अब ये model में ये समझता हूँ, कि ये committee of experts नहीं, इसको हम बोले, commission of inquiry, under the commission of inquiry act 1952, सिर्फ ये नहीं हो सकता कि किसी mystery ने डंगा ठीक नहीं लगाया, या जैसे मैं जानता हूँ, JP तो आज बिचारा वैसी भरवाद हो गया, delinquent हो गया, लिकिन मैं जानता हूँ, जिस दिन सत्लूज में बाढ़ाएगी ये पूरा बह जाएगा, क्युकि जो से वंक्तु सत्लूज के आस-पास, तो ये भी नहीं होसता कि सिर्फ उसक्त इंजिनियर्स उनको जेल में डाल दो गई, जिन्होंने नहीं नहीं देखा, या फिर JP को आपकड के लाओ, तो खेर वैसी भजारा पकड़ने लाएग नहीं, आज तो पूरा delinquent हो गया है, जिन्दल को बेच Commission of Inquiry Act, which is under the Constitution of India, और वो state government empowered है, और उसमें हमने ये कहा है कि रिटार्इड Supreme Court के जजज, preferably जो हमाचल से हो, and then of course there can be a committee comprising that commission, और वो एक साल दो साल लें ताकि एक रास्ता दिक, और उसमें सबसे बड़े स्टेकोलडर लोग होंगे, ताकि लोग उसमें अपनी बात कहें, औ और इसा हुआ है बहुत सारी जगा पर इसे एंडमन्स में मालूँ है, Commission of Inquiry Act के तहत कमिशन की गई थी और कुछ वहाँ पर हासल भी किया गया था, नहीं तो ये क्या होगा, हर साल पर क्या हम अभी discuss करेंगे, बरसात आएगी तो हम बार discuss करेंगे, थोड़ा पानी नहीं आ पर इसे नहीं तो ये बिना इस स्टेटस को के बिना इस इनर्शिया को तोड़े हुए हम नहीं, हलांकि वो बहुत राडिकल बात है और वो पीपल्स पारिस्पेशन से वो टूपना चाहिए, वो बहुती राडिकल ट्रांस्फोर्मेशन की बात है, लेकिन ये एक रेय अफ होब है, जिसमें लोग खुद उसमें शामिल हो सकते हैं, ये उसी तरह से हैं, जिस तरह से डॉक्टर परमार ने, मतलब आपको कहानियां अगर मैं हिमाश्य के संदर में सुना हूँ, तो उन अपने पीट पर खुद पैदल चलके तब लोगों कहा सेब लगा हूँ, तो जोड़ कर बाहर जा रहे हैं, सिर्फ सेब एक ऐसी क्रॉप है, जहांपर लोग वापस आते हैं, और अपना काम होबर करते हैं, तो इस तरह हमारा सोशल इंफर सक्षिय जो अड़ा किया गया है, लेकिन वह एक डिसरप्शन चाहिए है, उसमें एक नया चाहिए, और नया के आपको बिजली जनरेट करने चाहिए, जैसे आज की नौर में होगे, नो मींस नो, आपको कितना टूरिजम चाहिए, क्या मैस टूरिजम ही रास्ता है, या कुछ अल्टरनेट हम सोच सकते हैं, मुझे लगठा है, इस पर बहस होना बहुत जरूई है, और हो Commissioner of Inquiry can actually enter into this domain and can really come out with some very good proposal, which can become a document of people's mobilization later on. Right, thank you very much for joining us. अल्ग अल्ग मौसम की जानकारी और उसके असर की जानकारी पहुंचाते रहेंगे, बहुत शुक्रिया.